प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थ्य नाम में आप सबों को नमस्कार। दोस्तों, Satya Vachan के इस क्रमबद्ध बाइबल अध्ययन में आपका हार्दिक स्वागत है। परमेश्वर का प्रेम अद्भुत है। वह हम मनुष्यों से अत्यंत प्रेम करता है, इसलिए उसने सब जीवों के ऊपर और संसार में उसे अधिकारी ठहराया है। उसने जो कुछ बनाया उसे मनुष्यों के लिए बनाया और उसे स्वतंत्र इच्छा से बनाया कि अपने विवेक से वह सही और गलत का चुनाव करे। दोस्तों, इस प्रकार उसने हमें अपने से थोड़ा ही कम बनाया और प्रथम मनुष्य परमेश्वर के साथ बिना किसी रुकावट के बातें करता और संगति करता था, लेकिन मनुष्य ने परमेश्वर के इस कार्य का आदर नहीं किया और अपनी उस अवस्था को उसने खो दिया आज्ञा उल्लंघन करने के द्वारा। अपनी पवित्र अवस्था को उसने खो दिया और परमेश्वर से उसकी संगति से सदाकाल के लिए बिछुड़ गया या अलग हो गया। यही हम सबके जीवन की विभिन्न समस्याओं की जड़ है दोस्तों, परमेश्वर से अलगाव। पापी स्वभाव इसी कारण से हमारे अंदर है। हम बच्चों को कोई बुराई नहीं सिखाते हैं, फिर भी जैसे जैसे वे बड़े होते हैं इस स्वभाव को या पाप के स्वभाव को वे प्रदर्शित करते जाते हैं। वंशानुगत क्रम में हमारे अंदर यह स्वभाव है और इसलिए हम सब के सब परमेश्वर की दृष्टि में दोषी हैं। लेकिन फिर भी परमेश्वर पापी मनुष्य से प्रेम करता है और उसे जीवन में जीने का अवसर प्रदान करता है और उसके लिए प्रबंध करता है। यहाँ तक कि पाप के इस जटिल समस्या से छुटकारे के लिए भी उसने प्रबंध किया है। दोस्तों, आज हम देखेंगे कि कैसे वह इस वंशानुगत क्रम के दुष्प्रभाव को खत्म करने की व्यवस्था करता है। आपसे निवेदन है कि आप इस अध्ययन को ध्यान से सुनें और अंत में पूछे गए सवाल का उत्तर देकर आप sms या व्हाट्सएप के द्वारा उसे भेज सकते हैं ताकि आप विजेताओं में शामिल होने पाए। आइए अपने अध्ययन में आगे बढ़ें।
मित्रों, पिछले अध्ययन में हमने परमेश्वर की संतान के लाभों को देखा था, जिसमें हमने देखा आशा, समस्याओं पर विजय, परमेश्वर का प्रेम, पवित्र आत्मा, क्रोध से मुक्ति। तब हमने आदम की प्रधानता को देखा था और अब हम आगे बढ़ते हुए देखेंगे कि यह आदम की संघीय प्रभुता के आधार पर ही है कि परमेश्वर मसीह की संघीय प्रभुता के द्वारा मसीह में विश्वास करने वालों का उद्धार करता है। इसी को थियोलॉजी विशेषज्ञ संघीय प्रभुता कहते हैं। आदम और मसीह दोनों ही मानव जाति के प्रतिनिधि हैं। आदम मानव जाति का प्राकृतिक सिर है।
मैं इसे स्वीकार करता हूँ। मैंने एक विशाल पोस्टर को देखा जिसमें मुझे अत्यधिक रुचि उत्पन्न हुई। उसमें लिखा था, मेरे पूर्वज मनुष्य थे, आपके पूर्वजों के लिए क्षमा कीजिए। इससे मसीही होने का विचार मिट्टी में मिल जाता है। परमेश्वर के वचन में विश्वास करना और विकासवाद के सिद्धांत को भी मानना। आदम मानव जाति का सिर है। पौलुस यहाँ यही कह रहा है, वह प्राकृतिक रूप से सिर है। उसके एक ही आज्ञा न मानने के काम ने उसकी संपूर्ण जाति को पाप में गिरा दिया। हम सब आदम के पाप के कारण पापी हो गए। मेरे मित्रों, पहले हम यह देखेंगे कि इसका अर्थ क्या नहीं है। यह उस तथ्य से संदर्भित नहीं है कि हम में आदम का पापी स्वभाव वंशानुगत क्रम में आया है। यह सच है कि मुझमें मेरे पिता से पाप का स्वभाव आया है और उनमें उनके पिता से और इसी प्रकार से एक पीढ़ी से पीढ़ी में आया है। मैंने यह स्वभाव अपने बच्चों को दिया है और उनके माध्यम से नाती पोतों को मिलेगा। मेरा पहला बेटा ऐसा प्यारा बच्चा था कि मुझे मनुष्य की पूर्ण भ्रष्ट अवस्था पर संदेह होने लगा था, परंतु ज्यों-ज्यों वह बड़ा होने लगा त्यों-त्यों वह इस भ्रष्ट प्रकृति का प्रदर्शन करने लगा। मेरा दूसरा पुत्र अत्यधिक क्रोधी स्वभाव का है। अब मैं फिर से मनुष्य की पूर्ण भ्रष्ट अवस्था पर विश्वास करने लगा हूँ। मैं इन दो बच्चों में ऐसे स्वभाव का प्रदर्शन देख रहा हूँ जो उन्होंने मेरे विचार में अपनी परदादी से पाया है। यद्यपि आप में और मुझमें पापी स्वभाव है और हम उसे अपने संतान को देते हैं। यह पद उस सत्य के संदर्भ में नहीं है। मेरे मित्रों, इस पद में यह भी लिखा है, सबने पाप किया है। इसका अर्थ यह नहीं कि हम पापी कर्मों के दोषी हैं। निस्संदेह हम दोषी हैं, परंतु इस पद का अभिप्राय यह नहीं है। अब हम देखेंगे कि इसका अर्थ क्या है। यह पद उस तथ्य का संदर्भ देता है कि हम अपने मूल पिता से कितना गंभीरता से जुड़े हुए हैं। मानवीय स्वभाव में ढलने से पूर्व, पाप करने से पूर्व, जन्म लेने से पूर्व हम वास्तव में पापी थे। संभवतः आपको यह स्वीकार्य न हो, परंतु परमेश्वर कहता है कि ऐसा ही है। हम इसे इब्रानियों के पत्र सात अध्याय उसके नौ पद में देखते हैं। लिखा है, तो हम यह भी कह सकते हैं कि लेवी ने भी जो दसवां अंश लेता है, अब्राहम के द्वारा दसवां अंश दिया। वह कैसे इस काम को कर पाया? देखें इब्रानियों के पत्र सात अध्याय उसके दस पद लिखा है, क्योंकि जिस समय मलकीसिदक ने उसके पिता से भेंट की, उस समय वह अपने पिता की देह में था।
इसी प्रकार आदम का पाप भी हम में दोषारोपण उत्पन्न कर गया। आदम ने जो किया वह हमने किया। परमेश्वर हम सबको अदन की वाटिका में रख सकता था और हमें भी आदम की नाई परख सकता था। क्या आप सोचते हैं कि आप अपने पापी स्वभाव में आदम से कुछ अलग कर सकते हैं? उससे अच्छा जो आपने पाप रहित अवस्था में किया था। मेरे विचार में यह संभव नहीं। उचित होगा कि हम इस तथ्य को स्वीकार कर लें कि आदम की आज्ञा न मानने के कारण, एक कार्य के कारण हम सब पापी हो गए। मेरे मित्रों, अब मैं आपको एक प्रासंगिक उदाहरण देता हूँ। मेरे दादा किसी कारणवश अपना देश त्याग कर किसी अन्य देश में जाकर बस जाता है। अब मेरा दादा जो कर रहा था वह मैं भी कर रहा था। उसने अपना देश छोड़ा तो मैंने भी छोड़ा, क्योंकि मैं अपने दादा की देह में था। इसी प्रकार आदम का पाप हम में आया। हम देख चुके हैं कि मसीह की धार्मिकता उसकी मृत्यु के द्वारा हम में रोपित की जा चुकी है। मसीह एक नई जाति का सिर है, एक नई उद्धार प्राप्त मानवता जो मसीह की देह है, एक नई सृष्टि। किसी गीतकार ने बहुत ही उत्तम गीत लिखा है। कलीसिया की एक नींव है उसका प्रभु मसीह यीशु। वह उसकी नई सृष्टि है जल और वचन के द्वारा। कलीसिया एक नई सृष्टि, एक नई जाति है। पौलुस पहला कुरिन्थियों के पत्र पंद्रह अध्याय उसके पैंतालीस पद और सैंतालीस में यही कहता है। ऐसा ही लिखा भी है कि प्रथम मनुष्य अर्थात आदम जीवित प्राणी बना और अंतिम आदम जीवनदायक आत्मा बना। प्रथम मनुष्य धरती से अर्थात मिट्टी का था, दूसरा मनुष्य स्वर्गीय है। अब तीसरा आदम उदय नहीं होगा क्योंकि मसीह अंतिम आदम है। तीसरा, चौथा और असंख्य मनुष्य तो होंगे क्योंकि मसीह दूसरा मानव है, परंतु दूसरा आदम नहीं है। वह अंतिम आदम है, वह एक नई जाति का सिर है। यही एक मुख्य बात है। मेरे मित्रों, जब हम इस भाग का अध्ययन करते हैं तो हम एक बड़ी अर्थपूर्ण अभिव्यक्ति देखते हैं। अतः से पौलुस का अभिप्राय है, हमने आदम के द्वारा जो खोया उससे कहीं अधिक हमें मसीह में प्राप्त है। इसी अध्याय पाँच पद नौ में, अतः जबकि हम अब उसके लहू के कारण धर्मी ठहरे तो उसके द्वारा क्रोध से क्यों ना बचेंगे। और पद दस में, क्योंकि बैरी होने की दशा में तो उसके पुत्र की मृत्यु के द्वारा हमारा मेल परमेश्वर के साथ हुआ, फिर मेल हो जाने पर उसके जीवन के कारण हम उद्धार क्यों नहीं पाएंगे। इस भाग में अतः और क्योंकि शब्द की बहुतायत है।
पहला कुरिन्थियों के पत्र पंद्रह अध्याय उसके इक्कीस और बाईस पद में लिखा है, क्योंकि जब मनुष्य के द्वारा मृत्यु आई तो मनुष्य ही के द्वारा मरे हुओं का पुनरुत्थान भी आया। और जैसे आदम में सब मरते हैं वैसे ही मसीह में सब जिलाए जाएंगे। मृत्यु आदम के द्वारा आई, और यदि इसका प्रमाण चाहिए कि आदम का पहला पाप प्रतीकात्मक कार्य था, तो सोचिए कि एक शिशु जिसने पाप नहीं किया क्यों मरता है? क्योंकि वह आदम की जाति से है। आदम में सब मरते हैं। परमेश्वर ने वास्तव में मनुष्य को मरने के लिए नहीं बनाया था। परमेश्वर के पास मनुष्य के लिए अधिक उत्तम वस्तुएं थी और आज भी हैं। आइए अब इस विचार के साथ हम पद तेरह पर ध्यान दें। रोमियो के पत्र पांच अध्याय के तेरह पद में लिखा है, व्यवस्था के दिए जाने तक पाप जगत में तो था, परंतु जहां व्यवस्था नहीं वहां पाप गिना नहीं जाता। ध्यान दीजिए, आदम से लेकर मूसा के समय तक पाप संसार में था, परंतु उस समय पाप अपराध नहीं था, वह केवल परमेश्वर से विद्रोह था। मेरे विचार में यही कारण था कि परमेश्वर ने कैन को मृत्युदंड नहीं दिया जब उसने अपने भाई की हत्या की थी। मित्रों, मैं इससे बढ़कर अन्य कोई कायरतापूर्ण कार्य नहीं देख पाया हूं। उस समय तक परमेश्वर ने आज्ञा नहीं दी थी। निर्गमन की पुस्तक बीस अध्याय के तेरह पद में, तू खून न करना। सच तो यह है कि परमेश्वर ने कैन की रक्षा हेतु उस पर एक चिन्ह डाल दिया था। आगे चलकर के आप देखेंगे कि कैन के पुत्रों में से एक लेमेक किसी मनुष्य की हत्या करता है। उत्पत्ति की पुस्तक चार अध्याय उसके तेईस और चौबीस पद में लिखा है, और लेमेक ने अपनी पत्नियों से कहा, हे आदा और हे सिल्ला, मेरी सुनो, हे लेमेक की पत्नियों, मेरी बात पर कान लगाओ। मैंने एक पुरुष को जो मुझे चोट लगाता था, अर्थात एक जवान को जो मुझे घायल करता था, घात किया है। जब कैन का बदला सात गुना लिया जाएगा तो लेमेक का सत्तर गुना लिया जाएगा। इस प्रकार आप देखते हैं कि लेमेक के पास हत्या करने का कारण था। नूह के युग में जिस पीढ़ी का जल प्रलय से नाश हुआ था, वह पीढ़ी पाप में मग्न थी। वे असाध्य महाभ्रष्ट थे। उत्पत्ति की पुस्तक छह अध्याय उसके पांच पद में लिखा है, यहोवा ने देखा कि मनुष्यों की बुराई पृथ्वी पर बढ़ गई है और उनके मन के विचार में जो कुछ उत्पन्न होता है वह निरंतर बुरा ही होता है। इनमें से एक ने भी दस आज्ञाओं में से एक का भी उल्लंघन नहीं किया था, क्योंकि उस समय दस आज्ञाएं नहीं थी। उनको दंड इसलिए दिया गया कि वे पापी थे। मेरे मित्रों, यहाँ अन्य जातियां जिन्होंने सुसमाचार नहीं सुना, उनके भटकने के प्रश्न का उत्तर है।
सब मनुष्य भटकी हुई जाति के हैं। आपके और मेरे लिए यह सच स्वीकार करना कठिन होगा, परंतु आप और मैं इसी भटकी हुई जाति में जन्मे हैं। हम अभिराम मनुष्य अर्थात रूपवान नहीं हैं। हम विकास की प्रक्रिया से उत्पन्न नहीं हैं, जो अधिकाधिक अच्छे की ओर ऊपर उठते जा रहे हैं। आप और मैं एक भटकी हुई जाति हैं। हमें उद्धार की आवश्यकता है। मनुष्य के विचार में परमेश्वर से अलग हैं। अब कोई कहेगा, ऐसे तो परमेश्वर आभारी होगा कि सबका उद्धार करे। नहीं, वह आभारी नहीं है। उदाहरणार्थ, आप एक दलदल भरी झील पर जाते हैं जहां कुछ कछुए हैं। आप एक कछुए को पकड़कर उड़ना सिखाते हैं। अब एक कछुआ झील में जाकर अन्य कछुओं से कहता है, क्या तुम लोग उड़ना सीखने के इच्छुक नहीं हो? मेरे विचार में वे उसका ठट्ठा करके कहेंगे, नहीं, हम यही अच्छे हैं, हम उड़ना नहीं सीखेंगे। आज भटके हुए मनुष्य की यही दशा है। मेरे मित्रों, मनुष्य को उद्धार पाना अच्छा नहीं लगता है। वे परमेश्वर से दूर हैं, भटके हुए हैं। यह महान सत्य हमारे मन मस्तिष्क में आसानी से नहीं बैठता है, क्योंकि हमारा स्वभाव भ्रष्ट है। हमें यह सोचना अच्छा लगता है कि हम विशिष्ट जन हैं, परंतु हम हैं नहीं। हम रोमियो के पत्र पांच अध्याय उसके चौदह पद में आगे पढ़ते हैं, तो भी आदम से लेकर मूसा तक मृत्यु ने उन लोगों पर भी राज्य किया जिन्होंने उस आदम, जो उस आने वाले का चिन्ह है, कि अपराध के समान पाप न किया। मेरे मित्रों, पौलुस मृत्यु को मानव स्वरूप जीवंत दर्शाते हुए कहता है कि सच में मृत्यु ने आदम से लेकर मूसा के युग तक एक राजा की नाई राज किया है। यद्यपि मनुष्य ने उस युग में दस आज्ञाओं में से किसी भी आज्ञा का उल्लंघन नहीं किया था, क्योंकि व्यवस्था उस युग में नहीं थी, फिर भी वह पापी ही था। धर्मशास्त्र में मृत्यु को तीन रूप में प्रकट किया गया है। शारीरिक मृत्यु अर्थात आत्मा द्वारा देह का त्याग, यह मृत्यु आदम के पाप के कारण आई थी। दूसरी मृत्यु परमेश्वर से विद्रोह एवं अलगाव, यह स्वभाव हम में आदम से आया है। हम परमेश्वर से अलग हैं और अपराधों एवं पापों से भरे हुए हैं। देखिए इफिसियों के पत्र दो अध्याय उसके एक पद में यह धर्मशास्त्र में व्यक्त चित्रण है। तीसरी मृत्यु है अनंत मृत्यु। यह धर्मशास्त्र में व्यक्त तीसरी मृत्यु है। परमेश्वर से अनंतकालीन संबंध विच्छेद, प्रकाशित वाक्य के पुस्तक इक्कीस अध्याय के आठ पद में। जब तक मनुष्य को मुक्ति न मिले वह अनंत मृत्यु के अधीन है।
अब हम देखेंगे मसीह की प्रभुता। रोमियो के पत्र पांच अध्याय के पंद्रह पद में लिखा है, पर जैसी अपराध की दशा है वैसी अनुग्रह के वरदान की नहीं, क्योंकि जब एक मनुष्य के अपराध से बहुत लोग मरे तो परमेश्वर का अनुग्रह और उसका जो दान एक मनुष्य के अर्थात यीशु मसीह के अनुग्रह से हुआ, बहुत से लोगों पर अवश्य ही अधिकाई से हुआ। आज मसीह में हमारे पास भरपूरी है। हम अदन की वाटिका से भी अधिक अद्भुत किसी परिदृश्य की प्रतीक्षा में हैं। इब्रानियों के पत्र ग्यारह अध्याय के तेरह पद में लिखा है, ये सब विश्वास की दशा में मरे और उन्होंने प्रतिज्ञा की हुई वस्तुएं नहीं पाई, पर उन्हें दूर से देखकर आनंदित हुए और मान लिया कि हम पृथ्वी पर परदेशी और बाहरी हैं। तब हम रोमियो के पत्र पांच के सोलह पद में पढ़ते हैं, जैसा एक मनुष्य के पाप करने का फल हुआ वैसा ही दान की दशा नहीं, क्योंकि एक ही के कारण दंड की आज्ञा का फैसला हुआ, परंतु बहुत से अपराधों के कारण ऐसा वरदान उत्पन्न हुआ कि लोग धर्मी ठहरे। मेरे मित्रों, मैं समझता हूं कि यह कठिन वचन है, वरन सर्वाधिक कठिन वचनों में से एक है। आसान शब्दों में एक अपराध के कारण संपूर्ण मानव जाति पाप में गिराई गई और आज्ञा पालन का एक काम क्रूस पर मसीह यीशु की मृत्यु भटके हुए मनुष्य के लिए उद्धार संभव बनाती है। रोमियो के पत्र पांच के सत्रह पद में लिखा है, क्योंकि जब एक मनुष्य के अपराध के कारण मृत्यु ने उस एक ही के द्वारा राज्य किया, तो जो लोग अनुग्रह और धर्म रूपी वरदान बहुतायत से पाते हैं, वे एक मनुष्य के अर्थात यीशु मसीह के द्वारा अवश्य ही अनंत जीवन में राज्य करेंगे। मेरे मित्रों, पद चौदह में पौलुस कह चुका है कि मृत्यु एक राजा की नाई राज करती है। एक मनुष्य के एक ही पाप के कारण मृत्यु को सिंहासन पर बैठने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। आदि पाप एक ही काम ने संपूर्ण मानव जाति को पाप का भागी बनाया। यहाँ पौलुस एक और राज्य का उल्लेख करता है जो मृत्यु के राज्य से अधिक उत्तम है। यह जीवन का राज्य है। यह मृत्यु के राज्य के निवासियों के लिए एक निमंत्रण है। अनुग्रह की अधिकता के कारण मनुष्य को केवल इसे ग्रहण करना है। जीवन के राज्य का राजा मसीह यीशु है, उसी के द्वारा वरदान प्राप्त होते हैं। रोमियो के पत्र पांच अध्याय के अठारह पद में लिखा हुआ है, इसलिए जैसा एक अपराध सब मनुष्यों के लिए दंड की आज्ञा का कारण हुआ, वैसा ही एक धर्म का काम भी सब मनुष्यों के लिए जीवन के निमित्त धर्मी ठहराए जाने का कारण हुआ।
मेरे मित्रों, यह पाप के दोषारोपण और धार्मिकता के रोपण का मूल सिद्धांत है। यह आदम और मसीह की संघीय प्रभुता का सिद्धांत है। हम रोमियो के पत्र पांच अध्याय उसके उन्नीस पद में पढ़ते हैं, लिखा है, क्योंकि जैसा एक मनुष्य के आज्ञा न मानने से बहुत लोग पापी ठहरे, वैसे ही एक मनुष्य के आज्ञा मानने से बहुत लोग धर्मी ठहरेंगे। अब पौलुस संघीय प्रभुता का वाद समाप्त कर रहा है, अतः उसका सारांश देता है, आदम के एक पाप ने सब मनुष्यों को पापी बना दिया, वरन पाप के कर्म के दोषी बनाया। मसीह की आज्ञाकारिता, उसकी मृत्यु और उसका पुनरुत्थान परमेश्वर के लिए मसीह में विश्वास लाने वाले पापियों को धर्मी घोषित करना संभव बनाती है। रोमियो के पत्र पांच अध्याय के बीस पद में आगे लिखा है, व्यवस्था बीच में आ गई कि अपराध बहुत हो, परंतु जहां पाप बहुत हुआ वहां अनुग्रह उससे भी कहीं अधिक हुआ। मेरे मित्रों, परमेश्वर ने व्यवस्था के साथ बलि चढ़ाने के अनुष्ठान भी दिए थे। मसीह ने आकर इस व्यवस्था को पूरा किया। दूसरे शब्दों में, परमेश्वर ने भटकी हुई मानव जाति को पाप के दोष से मुक्ति पाने का अवसर प्रदान किया, परंतु यह मुक्ति पापी स्वभाव से मुक्ति नहीं थी। आप में और मुझ में सह पुराना पापी स्वभाव आजीवन हम में बना रहेगा। रोमियो के पत्र पांच के इक्कीस में लिखा है कि जैसा पाप ने मृत्यु फैलाते हुए राज्य किया, वैसा ही हमारे प्रभु यीशु मसीह के द्वारा अनुग्रह भी अनंत जीवन के लिए धर्मी ठहराते हुए राज्य करें। ध्यान दीजिए, जैसा पाप ने मृत्यु फैलाते हुए राज्य किया, आप और मैं जिस संसार में रहते हैं वह पाप के राज्य के अधीन है। क्या आप जानना चाहते हैं कि पृथ्वी का राजा आज कौन है? धर्मशास्त्र कहता है कि शैतान यहाँ का राजकुमार है। वह इस पृथ्वी पर विचरण करता है कि देखें किसका शिकार करें। पहला पतरस की पत्री पांच अध्याय के आठ पद में लिखा है, सचेत हो और जागते रहो, क्योंकि तुम्हारा विरोधी शैतान गरजने वाले सिंह के समान इस खोज में रहता है कि किसको फाड़ खाए। पाप ने मृत्यु फैलाते हुए राज्य किया, इसी कारण कब्रिस्तानों में स्थान नहीं है। वैसा ही हमारे प्रभु यीशु मसीह के द्वारा अनुग्रह भी अनंत जीवन के लिए धर्मी ठहराते हुए राज्य करे। वह भटकी हुई जाति में से एक जाति को बुला रहा है। वह कछुओं को उड़ना सिखा रहा है, तथापि कछुओं का स्वभाव उड़ना नहीं चाहता।
मनुष्य परमेश्वर से विच्छेदित है, उसमें पाप का स्वभाव है। अब परमेश्वर एक भ्रष्ट जाति को उद्धार दिलाना चाहता है। मेरे मित्रों, परमेश्वर की धार्मिकता की अनिवार्यताएं मसीह यीशु की मृत्यु में पूरी हो गई है। यह राज्य मसीह के क्रूस पर पूरा और सुदृढ़ बना हुआ है। अन्य सब आधार ढह जाने वाले रेत हैं। विश्वास करने वाले पापी को आज अनंत जीवन प्राप्त है। अंतिम आदम के साथ एक हो जाने के द्वारा पुनरुत्थित एवं महिमामय उद्धार करता यह उद्धार प्राप्त पापी का शोधन संभव बनाता है। मेरे मित्रों, अगले अध्ययन का विषय भी यही होगा। आज यहाँ पर हमारे अध्ययन का समय समाप्त होता है। प्रभु आज के इस वचन के द्वारा आप सबको आशीष दे।
पिछले प्रश्न का उत्तर है ए, कष्ट। विश्वासी के जीवन में सर्वोत्तम वस्तु उत्पन्न करने के लिए कष्ट आवश्यक है। आज का प्रश्न है, धर्मशास्त्र बाइबल में मूलतः तीन प्रकार की मृत्यु का उल्लेख किया गया है। शारीरिक मृत्यु, आत्मिक मृत्यु जो परमेश्वर से अलगाव, और तीसरा है खाली स्थान। ए, आकस्मिक मृत्यु, बी, स्थानीय मृत्यु, सी, अनंत मृत्यु, डी, चिकित्सीय मृत्यु। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें। सभी विजेताओं को विशेष पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। धन्यवाद।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
मित्रों, आपने देखा कि मनुष्य की एक बार आज्ञा उल्लंघन से उसने परमेश्वर की संगति को सदा के लिए खो दिया और मृत्यु उसके जीवन में राज्य करने लगी, जो मनुष्य के लिए सबसे भयावह अनुभव है। हम इस सच्चाई को नकार नहीं सकते कि मानव पीढ़ी में प्रथम पाप के कारण मृत्यु मनुष्य के जीवन में आई और ये हमारे लिए एक अस्वीकार्य घटना बन गई। लेकिन क्योंकि मनुष्य परमेश्वर की सबसे उत्तम रचना है, इसलिए वह उसे इस परिस्थिति में सदा के लिए नहीं छोड़ना चाहता और उसके पाप में गिरने के तुरंत बाद ही उसके बचाव के लिए उपाय रचा और उसे प्रभु यीशु मसीह के बलिदान, मृत्यु और पुनरुत्थान के द्वारा एक पापी मनुष्य को उसने धर्मी घोषित करने का उपाय किया कि परमेश्वर उसके पाप का दोष उस पर ना लगाए।
आदम के आज्ञा उल्लंघन के कारण पापी स्वभाव हमारे अंदर आ गया था और हम सब के सब परमेश्वर की दृष्टि में दोषी ठहराए गए। लेकिन जिस क्षण आप यीशु मसीह के बचाव कार्य पर विश्वास करके और अपने किए गए पापों को अंगीकार करते हैं और उसके वचन में बढ़ने का निर्णय लेते हैं, मसीह की धार्मिकता आपके ऊपर प्रत्यारोपित कर दी जाती है, अर्थात डाल दी जाती है। यीशु मसीह यूहन्ना 11 उसके 25 पद में इस बात की घोषणा करते हैं कि पुनरुत्थान और जीवन मैं ही हूँ। जो कोई मुझ पर विश्वास करता है वह यदि मर भी जाए तो भी जिएगा। दोस्तों, ये संसार के हर एक जन के लिए पेश किया गया नियम है। यदि अब तक आपने अपने पापों की क्षमा का आश्वासन प्राप्त नहीं किया है और स्वर्ग जाने की निश्चितता आज तक आपके पास नहीं है, तो आज अभी इसी वक्त आपको अपना जीवन यीशु को देने की और पश्चाताप के द्वारा पापों की क्षमा प्राप्त करने की आवश्यकता है। आइए दोस्तों, हम प्रार्थना करें कि इस महान वरदान को हमारे सारे दर्शक, आप सब जो इस समय देख रहे हैं, आपने अब तक यदि नहीं प्राप्त किया है तो आज ही आप पापों की क्षमा और अनंत जीवन प्राप्त करें। आइए प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद देते हैं आपके इस विशेष उपहार के लिए जो प्रभु यीशु मसीह में आपने हमारे लिए प्रकट किया है। लेकिन प्रभु, ये बात भी निश्चित है कि जब तक हम उस उपहार को ग्रहण ना करें प्रभु, हम तब तक उसे प्राप्त नहीं कर सकते। प्रभु, आपने हमें यह स्वतंत्र इच्छा दिया है कि या तो हम प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करें या उसका तिरस्कार करें। हमारे दर्शकों के लिए आज प्रार्थना है प्रभु, यदि किसी कारण से उन्होंने अब तक यीशु मसीह को नहीं जाना, उन्होंने यीशु मसीह के उस बलिदान को नहीं जाना, यीशु मसीह को उन्होंने ग्रहण नहीं किया, एक मुक्तिदाता के रूप में नहीं माना और पापों की क्षमा अब तक प्राप्त नहीं की है और वो एक दुविधा के स्थान पे खड़े होकर संघर्ष कर रहे हैं कि एक निर्णय लें, हमारी प्रार्थना है पवित्र आत्मा इसी वक्त उनके हृदयों में काम करें, मनों में काम करें और उन्हें इस निर्णय को लेने में सहायता करें, क्योंकि हम जानते हैं कि संसार का जो विरोधी है, हमारे जीवन का जो विरोधी है, वो नहीं चाहता कि हमारा जीवन आशीषें प्राप्त करे, हम उद्धार प्राप्त करें, अपने पापों से क्षमा प्राप्त करें। लेकिन प्रभु आपका आत्मा आज उनकी सहायता करे और इसी समय उनके जीवन में प्रभु आपकी शांति पहुंचने पाए, आपके पापों की क्षमा पहुंचने पाए। और जितने कान इस प्रार्थना को सुन रहे हैं प्रभु, उनके लिए हमारी विनती है कि आपका वचन उनके जीवन में अद्भुत रीति से कार्य करे और हम सब इस बात में आप ही को आदर और महिमा देते हैं। प्रार्थना मुक्तिदाता यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आज आपको परमेश्वर ने विशेष रीति से स्पर्श किया होगा और यदि आप अपनी इस आशीष को हमारे साथ बांटना चाहते हैं तो कृपया मिस कॉल, फ़ोन या sms के द्वारा हमें सूचित करें। अगले प्रसारण में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक आप परमेश्वर के वचन में बढ़ते चले जाएं और दूसरों को इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए न्योता दें। प्रभु आपको आशीष दे। नमस्कार।